सो हेलो स्टूडेंट्स, और जैसा कि आप लोगों का कल इंग्लिश का बोर्ड एग्ज़ाम है, तो आज एक फाइनल वीडियो आपका प्रेशर रिलीज़ करने के लिए, टेंशन फ्री करने के लिए मैं लेकर आया हूँ, जिससे कि आप लोग बूस्टअप हो जाएंगे कल के एग्ज़ाम के लिए और गारंटीड हम लोग अच्छा स्कोर करेंगे। सो टेंशन not, English का पेपर बहुत बहुत ईजी आने वाला है गाइस, और कल आप कमेंट पे लिखोगे सर एकदम मस्त गया। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंग्लिश के Final Tips के बारे में। सर हमने सब पढ़ लिया है, अब कुछ यूनिक बातें बताओ जिन्हें हम फॉलो करके अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। सर हमें सब आता है, सब आता है, नॉवल के क्वेश्चंस पढ़ लिए, ग्रामर प्रैक्टिस कर ली, लेटर राइटिंग सब कर लिया, और बच्चों जो जो चीज़ें नहीं करी है मैंने सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैंने एडिटिंग ओमिशन का, लेटर राइटिंग का, सभी चीज़ों का, प्रेपोजिशंस का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, नॉवल के क्वेश्चंस का, वहाँ जाके आप देख लीजिएगा। बट फिलहाल let us discuss the final tips. तो बच्चों सबसे पहला पॉइंट है अटेम्प्ट फुल पेपर। यस, चाहे कोई भी बात हो, चाहे पेपर कितना भी मुश्किल आए, चाहे कितना भी आसान आए या एवरेज रहे, आपको किसी भी हालत में तीन घंटे में वो पेपर ख़त्म करके ही आना है। सेकंड पॉइंट है follow proper format of letter writing and short story writing. बच्चों जो आपका राइटिंग सेक्शन में जो फॉर्मेट होंगे उन्हें अच्छे से स्ट्रिक्टली फॉलो करना और कटिंग वटिंग ना करना तो बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट है do not exceed word limit. बच्चों जो आपको वर्ड लिमिट क्वेश्चन में दी गई होगी, सौ से एक सौ बीस वर्ड्स, पचास से चालीस वर्ड्स, जो भी आपको दी गई होगी उसके अंडर, उसके अंदर ही अंदर आंसर ख़त्म करने की कोशिश करना। ये मत करना कि आप एक्सीड करे जा रहे हो, आगे बढ़े जा रहे हो, तो वो आपके लिए नुकसान में जाएगा, बैड इंप्रेशन पड़ता है उससे टीचर पे और वो मार्क्स काट भी सकता है। यस, ठीक है। फोर्थ पॉइंट पे करते हैं try to write neat and clean. यार माना तुम्हारी राइटिंग रद्दी है यार, सबकी ऐसी होती है, बट कल के पेपर में ट्राई करना कि थोड़ी अच्छी राइटिंग आप लिख सको, ठीक है, साफ सुथरी, जिससे कि टीचर पे एक पॉजिटिव इंप्रेशन इम्पैक्ट पड़े, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट है बच्चों, कटिंग मत करना, ट्राई करना कि कटिंग कम से कम हो, इक्का दुक्का जगह ही कटिंग हो, ठीक है ना। फिर वही बात आ जाती है, पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, अच्छी नज़र जाएगी तो टीचर आपको गारंटीड मार्क्स देगा, ठीक है ना। तो इन चीज़ों, अगर आपको मार्क्स चाहिए तो आपको आज की ये वीडियो की टिप्स ज़रूर फॉलो करनी होंगी, ये गारंटीड आपको मार्क्स दिलाएंगी, ठीक है ना। और कल से स्टूडेंट्स एसएसटी और एफआईटी के लिए जुड़ जाना। अभी मैं ज़्यादा आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहा, फटाफट से अगले पॉइंट पे चलते हैं। सिक्स्थ है अवॉइड ग्रामेटिकल एरर्स, जो कि बच्चों टेंसेस, प्रेपोजिशंस ट्राई करिए। जब आप कुछ लिख रहे हो तो एक प्रॉपर सेंटेंस बनाए, subject plus verb plus object.
ये बेसिक रूल्स आप पढ़ चुके होंगे, मैंने टेंसेस की वीडियो में अच्छे से आप लोगों को पढ़ाया है, रटा दिया है सब चीज़ें कि सिंपल सेंटेंस बनता कैसे है, ठीक है। तो ट्राई कीजिएगा कि ये ग्रामेटिकल एरर्स से आप दूर रहें, ठीक है। अब बच्चों, काफ़ी बच्चों को डाउट होता है सर किस तरीके से हम पेपर को अटेम्प्ट करें, कौन सा सेक्शन पहले करें और कितना टाइम कौन से सेक्शन को दें। तो बच्चों ये बताने के लिए मैंने सामने लिख दिया आपके लिए कि सेक्शन सी जो आपका लिटरेचर पार्ट होगा उसे सबसे पहले अटेम्प्ट करें, क्योंकि उसके क्वेश्चंस के आंसर आपको ऑलरेडी पता होंगे। और सेक्शन सी को आप एक घंटा बड़े प्यार से दे सकते हैं बिना किसी टेंशन के। सेक्शन बी यानी कि राइटिंग और ग्रामर पार्ट को भी आप एक घंटा ही दे, वैसे वो एक घंटे से पहले ही हो जाएगी क्योंकि ग्रामर पार्ट बड़ी फास्ट हो जाता है, बारह मार्क्स का जो भी आता है, ठीक है ना। मेन आपका टाइम लेटर राइटिंग और शॉर्ट स्टोरी राइटिंग लेंगे, तो मैंने लिख दिया, मान लीजिए fifty minutes to one hour आपको लग भी जाता है। देन बच्चों लास्ट में अटेम्प्ट करना section A, section A last में अटेम्प्ट करना, 45 टू 50 मिनट्स में कवर अप करने की कोशिश करना ताकि लास्ट के 5-10 मिनट रिवाइज करने के लिए मिल जाए। अब बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब आपका रीडिंग टाइम होगा 15 मिनट, तब आप क्या करें? तो बच्चों जब आपका रीडिंग टाइम होगा उस टाइम में आप जो अनसीन पैसेज जैसे जो सेक्शन ए है उसके फटाफट आंसर्स मार्क कर लीजिए। मार्क करने के लिए टीचर मना नहीं करेगा, और डॉट लगा लीजिए, यार इतना तो आप लोग चालू होते ही है कि आंसर मार्क कैसे करना है, ठीक है ना। तो ट्राई करिए कि फर्स्ट 15 मिनट्स में सेक्शन ए जितना सॉल्व कर पाए उतना बढ़िया होगा, क्योंकि जब आप सेक्शन ए करने आएंगे तो आप फटाफट से उन आंसर्स को लिख देंगे, प्लस आप पहले 15 मिनट में उन्हें सॉल्व कर लेंगे ना, तो आप भी थोड़े टेंशन फ्री हो जाएंगे कि हाँ मैंने इतने क्वेश्चंस तो सॉल्व कर ही लिए। चलिए बच्चों फटाफट से लास्ट पॉइंट देख लेते हैं और फटाफट से मैं आपको ऑल द बेस्ट कहता हूँ। आप आराम से नींद पूरी करिए, अच्छे से बोर्ड एग्जाम अटेम्प्ट करके आइएगा, ठीक है। नाइन्थ पॉइंट है don't get panic if the question is tough. अगर आपका क्वेश्चन टफ आ जाता है या आपकी वो उस पार्ट से आ जाता है जो आपका पढ़ा नहीं है या वीक है, तो आप घबराइए मत, उसका आंसर लिखिए, किसी भी तरह बनाइए, ठीक है ना। जो ऊपर मैंने पॉइंट्स बताए हैं उनको फॉलो कीजिए और गारंटीड कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और लास्ट टेंथ पॉइंट जो है उस पर मार्क स्टार लगा लेना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो भी आप इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स लिख के आते हैं, जिन पे आप चाहते हैं कि यार ये मैं पढ़ के आया हूँ, मैं चाहता हूँ टीचर की नज़र इस पे जाए क्योंकि मुझे इन्हीं वर्ड्स की वजह से टीचर full marks देगा, तो उन पॉइंट्स पर ज़रूर अंडरलाइन कर दें, उन वर्ड्स पर ज़रूर अंडरलाइन कर दें। उससे टीचर का डायरेक्ट नज़र वहाँ पे जाएगी और उसको पता चल जाएगा कि आप पढ़ के आए हैं, तो वो आपको full marks दे देगा। तो बच्चों यही मेरे लिए टेन बेसिक टिप्स थी और मैं ऑल द बेस्ट कहूँगा आप सभी के लिए। और कल प्लीज़ ज़रूर आके कमेंट में बता दीजिएगा कि आपका पेपर कैसा गया, और मैं पेपर के सॉल्यूशन या रिव्यू भी ज़रूर डालूंगा कल, ठीक है। All the best students, thank you very much.